नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका Techy Tickle पे। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आप कैसे wikipedia को एक प्रो लेवल की तरह यूज़ कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको wikipedia के कुछ ट्रिक्स बताऊंगी जिससे कि अगर आप कुछ भी कंटेंट है वो wikipedia पे सर्च करते हैं तो वो ईजिली कर सकते हैं और यूज़ करने में एकदम आसानी होगी आपको। तो कैसे कर सकते हैं, वीडियो का एंड तक जरूर देखें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। फर्स्ट ट्रिक दोस्तों, जैसे कि अब मैंने एक सर्च किया है ये ब्लॉकचेन, अब ये कंटेंट एक आर्टिकल है, अब आप देख सकते हो कितना ज़्यादा लेंदी है, इसको मैं कहाँ तक रीड करूँगी। तो इसका एक तरीका है, आपको क्या करना है, यूआरएल में जाना है और ई एन की जगह आपको रिप्लेस कर देना है सिंपल। इससे क्या होगा, सिंपलेस्ट फॉर्म में मतलब आपको समरी मिल जाएगी उस कंटेंट की, उस आर्टिकल की। अब आप देख सकते हो ना ये कितना छोटा सा, मतलब बिल्कुल ब्लॉकचेन जो ये कंटेंट है इस आर्टिकल का मुझे समरी मिल चुकी है, बिल्कुल सिंपल इंग्लिश। तो इस तरह से आप इस ट्रिक को यूज़ कर सकते हो। सेकंड ट्रिक, अब इसमें ये है दोस्तों, आप लेफ्ट साइड में देख सकते हो यहाँ पे आ रहा है, इस कंटेंट को आप पीडीएफ की तरह डाउनलोड भी कर सकते हो। तो डाउनलोड अ पीडीएफ पे क्लिक कीजिए। अब यहाँ से डाउनलोड पर क्लिक कीजिए। इससे क्या होगा कि जो आपका एक कंटेंट है, जो आर्टिकल है, वो आपकी पीडीएफ फॉर्म में आपके डाउनलोड हो जाएगा और फिर इसे आप बाद में ऑफलाइन यूज़ कर सकते हो या इसका प्रिंट भी निकाल सकते हो। अब जस्ट लाइक मैंने ये डाउनलोड कर लिया है और अब इसको डाउनलोड होने के बाद मैं आपको एक बार ओपन करके दिखा देती हूँ। कुछ ये पीडीएफ फॉर्म में ऐसा दिखेगा। ब्लॉकचेन का देख लो कंप्लीट आ गया है, थर्टी टू पेजेस है ये। तो इस तरह से आप इस ट्रिक को यूज़ कर सकते हो। अब है थर्ड ट्रिक, इसमें आप क्या कर सकते हो, करंट इवेंट्स, ये आप लेफ्ट साइड में देख सकते हो, यहाँ पर जितना भी आप कोई करंट इवेंट हो रहे हैं या फिर करंट अफेयर्स, तो wikipedia पे इजीली आप देख सकते हो। और यहाँ पे आप देख सकते हो ट्वेंटी फोर दिसंबर में क्या-क्या हो रहा है, क्या करंट इवेंट्स वगैरह है। और आप ये भी देख सकते हो यहाँ पे पूरा कैलेंडर दिया हुआ है, जिस भी डेट पे क्लिक करके आप उसी का, उसी की कंप्लीट डिटेल्स देख सकते हो कि अब पूरे देश दुनिया में क्या चल रहा है। फोर्थ ट्रिक, यहाँ आता है रैंडम आर्टिकल। इस पर क्लिक करने पे आप कुछ भी मतलब रैंडम कंटेंट आप रीड कर सकते हो। जस्ट लाइक मैं, मुझे देखिए, जैसे मैंने उस पर क्लिक किया था तो ओम प्रसाद पुन का ये कंप्लीट डिटेल्स आ रही है, जो भी इनका कंटेंट है। अब मैं जैसे दोबारा क्लिक करूंगी तो कुछ कोई सा भी रैंडम जो wikipedia पे है वो कंटेंट आ जाएगा। तो इस तरह से आप इसको रैंडम कंटेंट की तरह भी यूज़ कर सकते हो। तो दोस्तों ये कुछ wikipedia की ट्रिक्स थी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.